हलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वाधत है, मैं आपका दोस्त निशानद आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नई लाप्टोप के साथ आज हम लेके आए हैं HP की NV Series का सबसे popular laptop जो आज की डेट पे सबसे ज़्यादा market में demanded में है यह है BF0121TU Laptop, अगर पीछे एक दो महीने में किसी ने भी NV Laptop लिया है तो इसके बारे में जरूर सर्च किया है, हमारे वीडियो की काफी डिमांड सी इस Laptop की वीडियो बनाने के लिए तो आज हम इसी Laptop को Unbox करने जा रही है सबसे पहले मैं आपको जादो यह Laptop हमें प्रोवाइड कराया है, HP ने और जिस डिले के थ्रू प्रोवाइड कराया है, वो करोलवाक के अंदर है Omin Playground HP World, जो दिल्ली का One and Only One Hybrid Store है जहां पर आपको Gaming Laptops के साथ साथ Lifestyle Products भी HP के आपको मिलते हैं यह Laptop Unbox करने के बाद कंपरी में वापिस चला जाता है तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेजिएगा और हाँ बैल आइकन जरूर प्रेस कर लेजिएगा जिससे आगे हम कोई भी वीडियो अप्लोड करें है तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए तो चलिए दोस्तों करते हैं Laptop को Unbox तो दोस्तों Laptop हमारा Open हो गया है आप हम वीडियो उन्बॉक्स करते हुए नहीं डालते थोड़ी सी लैंड दी हो जाती है वीडियो हम कोशिच करते हैं वीडियो जतनी जल्दी छोटी हो जाए और जितनी हम आपको छोटी वीडियो के अंदर आपको इनफर्मिशन दे सके देखें सबसे पहले वही जो हम उटते हैं प्रीमियम पावरइक को हर कंपरी की प्रीमियम होती है मैं आपको उदा दूं कंगे हर और तीवी अप आने लगी है सबसे जदा ऐसे अब अड़ेप्टर भी टाइप सी हो जाएंगे अ सारे ही company सारे adapter type c बनाएगी ये manual और ये stylus जिसे हम pen कहते हैं screen पे work करने के लिए तो ये है हमारा laptop तो दोस्तों ये है laptop nv 13.3 inches के अंदर ये laptop है बहुत ही sleek laptop है अगर weight की बात करूंगो तो approximately 1.3 kg का आपको इसमें weight मिलता है metal body इसकी देखते हैं company इसके साथ इसमें metal body देती है जिसकी build quality बहुत ही perfect होती है देखिए nv series अगर आप ले रहे हैं और आपने nv का नाम लिया है तो उसके साथ hp कभी भी quality compromise कभी नहीं करता sleekness देखे अगर आप यहां से देखेंगे तो आपको simple एक line दिखाई देगी ठीकिए आप कहीं से भी दिख लिए बढ़ा sleek laptop है backside भी देखिए rubber bent बहुत ही perfect laptop hp अपनी nv series के अंदर launch करता है देखते हैं एक हाथ से open होता या नहीं होता एक हाथ से open laptop नहीं होगा lightweight laptop है देखे अगर हम wobbling की बात भी करेंगे तो जहां हमने screen को छोड़ा यह वहीं पे रुख गई तो दोस्तो laptop को boot up करते हैं और देखते हैं इसमें कौन-कौन से ports hp ने आपको दिये हैं दोस्तो इसके left side में अगर हम देखेंगे तो आपको 3 ports दिखाई देते हैं जो दो port है वो है thunderbolt 4 with usb type c 40 gbps signaling rate के साथ इसी से आप laptop को charge भी कर सकते हैं जो इसका charger है वो type c ही है और 7 में आपको मिलता है एक super speed usb type a 10 gbps signaling rate के साथ अगर हम बात करेंगे laptop के right side की तो right side में सिरव और सिरव आपको तीन ports दिखाई देते हैं पहला port आपको दिखाई देता है combo jack 3.5 mm का headphone और microphone को connect करने के लिए उसके साथ आपको दिखाई देता है micro sd media card reader और तीसरा port जो आता है वो है super speed usb type a 10 gbps signaling rate के साथ दो port आपको इसमें usb के मिल गए पिछली दो लापटापी configuration देखते हैं क्या है बात करेंगे processor की तो 12th generation का processor है 4i5 1230u processor मैं आपको बदा दू 12th generation और 13 generation के अंदर बहुत ज्यादा differences आपको देखने को नहीं मिलते हैं जैसे यह processor की base speed 1 GHz है और turbo boost technology के साथ यह boost up के 4.4 GHz तक जाता है maximum turbo boost frequency इसकी 4.4 GHz है 13 generation होता तो 4.6 GHz होता इससे ज्यादा difference Intel ने अपने processor में नहीं change किया है 12th और 13th generation में इसलिए आज की rate में 13th generation launch हो चुका है लेकिन फिर भी 12th generation ज्यादा market में sale होता हुआ दिखाई दे रहा है course देखेंगे तो 10 core का processor है जिसमें से performance core 2 है और efficient core 8 है maximum turbo boost frequency जो 4.4 GHz है वो सिरफ 2 core के लिए है 8 cores के लिए तो maximum turbo boost frequency है वो है 3.3 GHz तक यानि 3.3 GHz तकी frequency जाएगी turbo boost होका है logical processor की बात करेंगे तो 12 है और मैं यह भी बता दू अगर आप इसके nanometer की बात करेंगे processor का 10 nanometer का processor आपको intel देता है L3 cache की बात करेंगे तो वो भी 12 MB है memory 16 GB की RAM है इसमें 16 GB की RAM आपको लती है LPDDR4 RAM है 4 to 6 7 MHz की slot use 2 है 2 के 2 used है मैं आपको जादू LPDDR4 है तो इसमे slot use जैसे इसमें दिखा रखा है 2 वो on board है soldered है जब laptop खोलेंगे आपको दिखाएंगे RAM आपको इसकी upgrade नहीं हो सकती है आप इसमें confused मत अभी है कि दो slot है दो के दो हम इसको आगे जैसे 16 GB 890 की निकालके 16 लगा लें RAM इसमें upgrade बिल्कुल भी नहीं होगी जब laptop खोलेंगे तो आपको इसमें बता देंगे disk की बात करते है क्यों से अगी disk लगी भी है 512 GB की जिसकी आपको प्रैशिटी मिलती है 477 GB की Wi-Fi Wi-Fi 6E मिलता है जो gaming laptops में आता था Wi-Fi 6E वो आपको इसमें मिलता है और Bluetooth की बात करेंगे तो 5.3 है Intel Iris Xe Graphics आपको HP's laptop में देता है अगर मैं Iris कई लोग को पूछते है Intel Iris Xe Graphics को अगर हम compare करें तो आप NVIDIA 350, 250 या 450 से भी आप compare कर सकते हैं Intel Iris Graphics को या 2 GB, 2 GB 350 से अगर हम shared की बात करेंगे तो 7.9 GB shared है Intel का processor है इसके अंदर आपने कोई graphic memory नहीं होती है इसमें भी dedicated कोई भी graphic memory आपको नहीं मिलती है इस configuration की voice अभी जो आप सुन रहे थे वो हमने इसी laptop के mic से record करी थी सिर्फ इस वज़े से कि आपको यह पता चल जाए कि इस laptop के mic की quality कैसी है HP NV 13.3 इंचिस की WXGA जिसका resolution 1920 by 1200 है multi touch enabled है IPS है, edge to edge glass आपको दिखाई देती है, koronik gorilla glass आपको इसमें मिलता है 400 nits के साथ और 100% sRGB के साथ आपको इसकी screen मिलती है अगर हम camera की बात करें तो इसमें camera आपको true vision 5 megapixel IR camera मिलता है, camera के shutter भी आपको इसमें मिलेगा camera shutter with temple noise reduction and integrated dual array digital microphone के साथ आपको इसका webcam मिलता है, तो दोस्तो चलिए समय आगे है laptop का back panel open करने का, laptop का back panel open करके देखते हैं इसके parts दोस्तो laptop हमारा open हो गया, यह क्या, laptop पे इतनी बड़ी battery, देखिए कितनी बड़ी, आदे से ज़्यादा laptop को बैटरी नहीं कवर कर रखा है तो चलिए देखते हैं फिर भी laptop में क्या क्या है, यह देखिए सबसे पहला processor जो heat sink के through connected है, fan के साथ चोटा सा board है और यहाँ पे आपकी RAM लगी वी है, soldered RAM है जो आप अपगेट बिलकुल नहीं कर सकते हैं आपको HP ने इसमें दी है, देखते हैं यह SSD है जो आप अपगेट कर सकते हैं लेकिन आपको यह remove करनी पड़ेगी, यह remove करके ही आप दूसरी SSD लगा सकते हैं, दूसरा कोई भी slot laptop में नहीं मिलता है, यह आपको Wi-Fi 6 मिलता है और दो आपको यहाँ पे speaker मिलते हैं, और यह हमा जाएगा, तो दोस्तों आज अपने अन्बॉक्स किया HP NV 13.3 इंचिस का laptop, BF0121TU laptop, i512 generation के अंदर है, 16GB RAM और 512GB SSG साथ, जिसकी आपने complete configuration देख ली, देखें, आज की डेट पे यह सबसे ज़्यादा डिमांड के अंदर NV product है, HP का अगर मैं कहूं, देखें, 13.3 इसकी specialty भी काफी बेटर करी है, secondly, इसकी screen, 100% SRGV के साथ आपको screen दी है, HP ने इसकी full HD screen है, और Gorilla Glass के साथ, NV के साथ आपको यह laptop मिलता है, जो इसकी सबसे बड़ी खास बात है, charging आपको type C मिली रही है, अगर मैं आपको कहूं, आपने presentation देनी है, तो यह laptop सबसे perfect है, इस 360 degree move होता है, pen यूज कर सकते हैं, इसकी screen पे working करने के लिए, आप कोई भी working करना चाहें, आप working कर सकते हैं, लेकिन gaming के लिए यह laptop आपके लिए perfect नहीं है, perfect मैं यह कहूं कि laptop gaming के लिए नहीं बनाए, अगर आप gaming करेंगे, तो क्या problem है, यह बहुत चल्दी heat कर जाएगा, और आपको laptop में यह problem हाएगी, आपकी gaming भी नहीं हो पाएगी, आप 4K editing भी आप करना चाहेंगे, देखिए आप light करना चाहें, तो आप इस पे कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कहो कि बहुत heavy graphics पे, देखिए यह laptop light weight है, बहुत हलके fan लगे होते हैं इंग में, हलके in the sense, आप यह मत सुचे हैं लेकिन gaming के according, देखिए gaming जो laptops होते हैं, उनमें काफी heavy fans होते हैं, heat generate करते हैं, काफी long time में आप working करनी हैं आपने, तो यह भी आप 8 गंटे, 10 गंटे, 15 गंटे आप regular working कर सकते हैं, लेकिन आप 100% इस पे pressure डालेंगे तो laptop heat करेगा, otherwise, यह laptop मुझे personally बहुत पसंद आते हैं, HP के NV laptop, देखिए अगर आप इसके pricing की बात करेंगे, तो market में laptop असानी से आपको 90,000 तक मिल जाएगा, इसके सबसे जादा बिकने का एक यह भी बहुत करण है, कि lightweight है, attractive laptop है, build quality जबरदस है, touch screen के साथ laptop है, और pricing बहुत ही nominal, HP न इसकी रखी है, HP इसके साथ आपको one year की warranty देता है, on HP कर समय के रिए पर आपको on-site service मिलती है, अगर आप extend कराना चाहेंगे, तो time to time offer आती रहती है, दो साल आप extend हो सकते है, आप इसके साथ, मैं हमेशा touch screen वालों के साथ, हमेशा यह prefer करता हूं, कि आप accelerated damage production जरूर लीजिएगा, क्योंकि इनकी screen अगर तूट जाए, तो बहुत cost की परती है, देखे, laptop के अंदर mostly जो damage होता है, वो screen ही होती है, और touch screen है, screen की costing काफी ज़्यादा होती है, तीन साल का आपको accidental damage production मिलता है, आप एक साल का भी कराना चाहें, तो आप कर सकते हैं, जब भी आप HP World पे जाएं, वहाँ executive से जरूर पूछिएगा, और हमेशा warranty आप उसी brand की लीजिएगा, जैसे आप HP का अगर आप laptop ले रहे हैं, तो HP की website से आप accidental damage production लीजिएगा, या HP World पे आप वहाँ से accidental damage production लीजिएगा, बाकी भी अगर कहीं से आपको accidental damage production मिल रहा है, तो यह याद रखिएगा, वो HP का ही हो, जी हाँ, जब आप laptop लेते हैं, उसके एक म है, third party warranty आपको नहीं मिलती, मिलती भी है, तो बहुत ज़्यादा delay होती है, और कभी कोई damage हो जाए, तो HP आपको कोई भी चार्जिस नहीं लेता, कि 5%, 10%, कोई चार्जिस नहीं, totally free of cost, HP उस part को, damage part को change करके देता है, यह वीडियो आपको कैसी लगी है, हमें comment section में जरूर बता करेंगे, तो सबसे पहले notification आपके पास पहुंच जाएगा, तो दोस्तों, वीडियो के अज तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद, मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ, चाहिंद